सुन्या गांदी जी मनमोहन सिंग जी केसी वेनू गोपाल जी एहमद पतेल जी PC चाको जी सुभाज चोप्रा जी डायस पे हमारे सब सीनिय नेता दोनों तरफ हमारे नेता NSUI Youth Congress महिला Congress सेवा जल बाई और बेनो प्रेश के हमारे मित्रो आप सब का यहाँ दिल से बहुत बहुत स्वागत नमस्कार मुकुल वासनिक जी कहाँ आप आपने आज इस छोटे से मैदान में इतने सारे बबबर शेर और शेरनिया कैसे कटा कर दिये और देखिए एक साथ प्यार से खड़े हैं यह हमारा Congress का कार्य करता किसी से नहीं डरता एक इंच पीछे नहीं हरता और देश के लिए अपनी जान देने के लिए त्यार रहता है अच्छा मुझे कहा मुझे कहा पारलिमंट में कल कहा राहूल जी सुनिये सुनिये पारलिमंट में कल कहा बीजे पी को लोगों ने आपने भाशन दिया भाशन के लिए माफी दीजिए मुझे कहते है सही बात बोलने के लिए माफी बोलूँ माफी मांगूँ भाईयो और बेनो मेरा नाम राहूल सवर कर नई है मेरा नाम राहूल जान्दी है मैं सच्चाई के लिए कभी माफी नी मांगूगा मर जाओंगा वगर माफी नहीं मांगोगा और ना कोई कांग्रेस वाल माफी मांगेगा माफी नरेंद्र मोदी को मांनी है नरेंद्र मोदी को देश से माफी मांगनी है और उनके जो असिस्टन्ट है अमिद शा उनको देश से माफी मांगनी है क्यूं मांगनी है मैं आज आपको बताने आया हूँ सबसे पहले सबसे पहले ये देश कि शक्ती इस देश की आत्मा इस देश की शक्ती इसकी अर्द विवस्ता थी अर्द विवस्ता है नहीं थी पूरी दुनिया हमारी ओर देखती थी कहती थी ये हिंदुस्तान में क्या हो रहा है ये देश अलग-अलग धर्मों का देश अलग-अलग जातियों का देश अलग-अलग विचारधारों का देश मिलकर एक साथ 9% GDP पर कैसे चल रहा है एक तरफ चीन दूसरी तरफ हिंदुस्ताथ चिंडिया बोलते थे चिंडिया चाइना और इंडिया दुनिया का भविश्य चाइना और इंडिया और ये देखिए ये प्यास पकड़े हुए आज ये प्यास पकड़े हुए आज 200 रुपए 200 रुपए हिंदुस्तान की अर्द्वबस्ता नरेंद्र मोदी ने स्वयम अकेले नश्ट कर दी खतम कर दी आपको याद होगा आद बज़े रात को तीवी पर आए भाई और बेनो 500 रुपए का नोट 1000 रुपए का नोट मैं रद करने जा रहा हूँ और हिंदुस्तान की अर्द्वबस्ता को नरेंद्र मोदी ने ऐसी चोट मारी कि आज तक जो नुक्सान हुआ वो ठीक नहीं हुआ आपसे जूट कहा आपसे जूट कहा काले धन के खिलाफ लड़ाई है काले धन को खतम करना है प्रश्चा चार के खिलाफ लड़ना है जूट कहा माता है बेहनों के घरों से जेब से युवाओं के जेब से पैसा निकला और लाकों करोड रुपए अदानी और अनिल अमबानी के हवाले किये उसके बाद गबबर सिंग टैक्स मनमौन सिंग जी ने कहा चतामरम जी ने उनसे कहा इसको आप बिना पाइलेट प्रोजेक्ट मत लागू कीजिए देश का नुकसान हो जाएगा जो हमने बनाया है पुरे देश ने प्यार से घून पसीने से अर्ध्यवस्ता खड़ी कि यह नश्ट हो जाएगी नरेंद मुदी कहतें नहीं मैं तो बारा बचे रात को गबर सिंग टैक्स लागू करके ही दिखाऊंगा कर दिया और हुआ क्या 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज क्या 9% GDP ग्रोथ रेट होती थी आज 4% पे पहुँच गए है और वो भी उन्होंने GDP नापने का तरीका बदला GDP नापने का तरीका बदल दिया तो अगर आप हमारे तरीके से पुराने तरीके से GDP नापने तो आज 5.5% GDP ग्रोथ रेट है हिंदुस्तान का बाई और बेनो हिंदुस्तान के सब दुश्मन मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ मगर हिंदुस्तान के सब दुश्मन चाहते हैं और चाहते थे कि हिंदुस्तान की शक्ती हिंदुस्तान की अर्थवबस्ता नश्ट की जाए और वो काम दुश्मनों नहीं किया वो काम हमारे प्रधान मंत्री ने किया और फिर अपने आपको प्रधान मंत्री देश भक्त कहते हैं पूरा का पूरा पैसा दो तीन उद्योग पतियों को पकड़ा दिया है सब उद्योग पतियों को नहीं इस देश में बहुत सारे इमानदार उद्योग पती है और मैं इस बात को मानता हूँ कि अगर किसान ने इस देश को बनाता है मज़ूर इस देश को बनाता है छोटा दुकांदार इस देश को बनाता है तो इमानदार उद्योग पती भी इस देश को बनाता है मगर पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोदी ने 5 सालों में नरेंडर मोदी ने अधानी को 50 कांट्राक दिये एक लाग करोर रुपे से जएधा देश के एरफॉर्ट पकड़ा दिये देश के पार्ड पकड़ा दिये बेना कांट्राक्टे दे दिया क्यों? क्यों दिया? इस को आप क्या कहेंगे? इसको आप चोरी नहीं कहेंगे इसको आप रस्टाचार नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे इसको एक लाग चालिस हजार करों रुपे कुछी दिन पहले 15-20 लोगों का कर्जा माद किया है आप से आप से टेलेफोन इस्टिबाल करने के लिए 50% रेट बढ़ा देंगे और फिर बड़े से बड़े उद्योग पतियों का 60,000 करों रुपे माद कर देंगे अर्द्विवस्ता क्या होती है जब तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों के पास किसानों के पास मजदूरों के पास युवाओं के पास जेब में पैसा नहीं होगा तब तक हिंदुस्तान के अर्द्विवस्ता आगे नहीं जा सकती मैं आपको समझा देता हूँ हिंदुस्तान का किसान, मजदूर, युवाओं आप लोग माल खरीते हो जब आपके जेब में पैसा होता है आप चीज़े खरीते हो, करीत तो नहीं खरीते हो शर्ट, पैंट, जूता, मॉबाइल फोन, काले चश्मे जैसे आपके हैं ये आप खरीते हो जब आप खरीते हो फैक्टरिया ये चीज़े बनाती है जब फैक्टरिया ये चीज़े बनाती है आप ही लोगों को उन फैक्टरियों में रोजगार मिलता है ये एकनॉमिक सिस्टम है पैसा पहले गरीब लोगों ये जेब में डालो किसानों के हाथ में डालो मजदूरों के हाथ में डालो वही पैसा, किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार पैसे का प्रयोग करेंगे चीजे खरीदेंगे चीजे खरीदेंगे, डिमांड बनेगा, डिमांड बनेगा, फैक्ट्रिय बनाएंगे नरेंडर मोदी ने आप सब के जेब में से पैसा छीन के निकाल दिया बगेल जी ने कहा 36 गर में 2500 रुपे दान के मिलते हैं मध्यप्रदेश, राजिस्तान 36 गर, करनाटा, पंजाब इन प्रदेशों में हमने कर्जा माफ क्यों किया इन प्रदेशों में हम सही MSP क्यों देते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हिंदुस्तान के किसान के बिना हिंदुस्तान के किसान के मन रेगा हमने क्यों दिया क्योंकि हम जानते हैं हिंदुस्तान के मजदूर के बिना मन रेगा हमने क्यों दिया क्योंकि हम जानते है हिंदुस्तान के मजदूर के बिना ये देश आगे नहीं जा सकता है तो नरेंद मौदी ने पूरा पैसा खीट के अपने दो तीन चार मित्रों को दे दिया और हिंदुस्तान की अर्ध वेवस्ता को नश्ट कर दिया मगर वो वहाँ नहीं रुके वो वहाँ नहीं रुके बातने का काम करते है आपने पूरे देश ने नरेंद मौदी को चुना क्यों चुना हिंदुस्तान को मजबूत करने के लिए चुना अर्ध वेवस्ता को मजबूत करने के लिए चुना युवाओं को रोजगार देने के लिए चुना वो काम नरेंद्र मोदी ने नहीं किया चार परसेंट पे जीडी पे पहुँच गई 43 साल से सबसे जादा बेरोजगारी आज बिन भर किसार आतमतिया कर रहे है मैंने पार्लमेंट में सवाल पूछा भाई बताओ, हिंद्र मोदी की सरकार है कितने किसानों ने आतमतिया की सरकार जवाब देती है, हमें मालूम नहीं पार्लमेंट में सवाल का जवाब देती है, हमें मालूम ही नहीं पर्देशों से जाके पूचिए, हमें नहीं मालूम इनको ये भी नहीं मालूम कि हिंदुस्तान की रीड की हड़ी के किसान कितने किसानों ने अपनी जान ली शर्म आनी चाहिए इन लोगों को मगर पूरे देश को मालूम है पूरा देश जानता है यहां हालत क्या है और फिर यह बातने का काम शुरू करते है एक धर्म को दूसरे धर्म से जम्मू कश्मीर में नौर्थ eस्ट में जाएए असाम जाएए मीजोराम जाएए मनिपूर जाएए नागालन जाएए अरुना चल जाएए देखिये नरेन रमोदी ने क्या काम किया है जला दिया उन प्रदेशों को आग लगा दिया असाम में बाटने का काम करते हैं देश को कमजोर करने का काम करते हैं और आप लोग जो सब यहां आए हो और जो करोड़ों लोग इस प्रोग्राम को टीवी पे देख रहे हैं मैं आप से बात कर रहा हूं आप इस देश को बाटते नहीं हो आप इस देश को अपने खून पसीने से अपने दिल से ख़ड़ा करते हो रोज छोटे दुकांदार किसान, मजदूर बेरोजगार युवा ये सब लोग मिलकर इस देश को ख़ड़ा करते है ये आपका खून है ये आपका पसीना है और आपके देश को कमजोर किया जा रहा है हमारे देश को कमजोर किया जा रहा है बोटा जा रहा है और आपके अर्द्विवस्ता को नश्ट किया जा रहा है और कारण यही है कि नरेंद्र मोदी जी सिर्फ एक बात को देखते हैं कि उनके हाथ में सत्ता है हां या ना सत्ता के लिए हमारे प्रधान मंत्री कुछ भी कर देंगे सत्ता के लिए अर्जव्यवस्ता को नश्ट कर देंगे हिंदुस्तान में सब युवाओं को बेरोज़गार कर देंगे marketing होनी चाहिए नरेंद्र मोधी की टीवी पे आने चाहिए रोज भया एक बात बताओ टीवी पे नरेंद्र मोधी रोज दिखाई देते दिखते हैं न? कितने घंटे दिखते हैं? दिन भर दिखते हैं न? भया ये जो टीवी पे 30 second का जो advertisement आता है वो कितने का आता है लाकों रुपए का आता है न तो ये नरेंद्र मोधी जो दिन बर TV पर दिखाई देते हैं और हिंदुस्तान के बाकी नेता कोई नहीं दिखता मनमौन सिंग्जी को आप TV पर देखते हो नहीं देखते हैं न तो इसका पैसा कोन दे रहा है ? वो लोग दे रहे हैं जिनको नरेंद्र मोधी आपका पैसा चीन कर दे रहे हैं ये सचाई देश की और मैं मीडिये वालों से कहना चाहता हूँ देखो आप पर बहुत बड़ी जमेदारी पढ़ती है हमारी सरकार थी आप हमारी सरकार पर आकरमन करते थे और आपने सही किया मैं स्टेज से कह रहा हूँ कि आपने अपना काम किया मगर आज वो अपना काम आप अपना काम भूल गए हो आज अपना काम भूल गए हो मगर आप भी देशवासी हो आप भी इस देश के हो और मैं हिंदुस्तान की सब इंस्टिटूशन के लोग से कह रहा हूं हर इंस्टिटूशन में जो लोग बैठे हैं चाहे हो हमारे कॉट्स में बैठे हो चाहे हो मीडिया में बैठे हो चाहे हो सरकारी ओफिसेज में बैठे हो चाहे हो ब्यूरोक्राइट्स हो आप ये बात याद रखिए जिम्मेदारी आपकी भी है जब आपको धबाया जाता है, कुछला जाता है, धमकाया जाता है आप पर आकरमन होता है मीडिया के लोगों पर आक्रम होता है तो ये आप पर आक्रमन नहीं हो रहा है ये हिंदुस्तान की आत्मा पर आक्रमन हो रहा है तो मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ बहुत समय हो गया इस देश को डराया जा रहा है दबाया जा रहा है अब कॉंग्रेस वाला तो कभी डरता नहीं है कॉंग्रेस वाला बबर शेर होता है नहीं डरता किसी से मगर मैं उन लोगों से कह रहा हूँ जो सरकारी आफिसेज में बैटे हैं जो मीडिया में बैटे हैं मैं उन लोगों से कह रहा हूँ डरो मत आपके साथ कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है मिलकर हिंदुस्तान के लिए हमें लड़ना है और जो आज डर है डर का महौल है नफरत का महौल है इस महौल को हिंदुस्तान की जनता कॉंग्रेस पार्टी हम सब मिलके मिटा डालेंगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार